Hello everyone, good evening to all of you. This is Divya. आप सभी का स्वागत है prep n crack के इस यूट्यूब चैनल पर। जल्दी से मुझे ये बताओ कि फटाफट से कि ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है, जल्दी से बताइए। और आप लोग कैसे हैं ये भी बता दो। चलिए जल्दी से बताओ। ओके, सभी को नमस्ते, नमस्कार, गुड इवनिंग, राम राम। और जल्दी से शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज हम इसमें कवर कर रहे हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, यानी कि इसके अंदर हम नेशनल और इंटरनेशनल जितने भी आपका अभी कुछ दिनों में आ, पिछले साल और आपके जो पिछले दो महीनों में कुछ भी बीता है उन सभी से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे अपनी इस क्लास में प्रश्न करने वाले हैं। तो इसी वजह से ये सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जल्दी से शेयर कर दो। चलिए जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से शेयर कर दो, उसके बाद में हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे फटाफट से। Very very good evening, very very good evening. ऐसे भैया गाड़ी नहीं चलेगी, शेयर कर दो। रुक रुको रुको रुको, हम भी तनिक शेयर कर दें। चलें, चलो चलें, रेडी एकदम। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे आपका इंटरनेशनल। हालांकि अभी दो तीन दिनों से हम लोग नेशनल और इंटरनेशनल दोनों ही करंट अफेयर को कवर करते आ रहे हैं और आज का सेशन और भी धमाकेदार होने वाला है। इसमें हम बहुत सारे क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। पहला प्रश्न आप लोगों के पास है अभ्यास तरकश। अभ्यास तरकश, जल्दी से मुझे ये बताएं कि जो अभ्यास तरकश है इसका छठा संस्करण भारत और किस देश के बीच हुआ है? अमेरिका, कनाडा, रूस या फिर जापान? जल्दी से बताओ अभ्यास तरकश। Very very good evening. चलो जल्दी जल्दी से आंसर करो कि अभ्यास तरकश का जो छठा संस्करण है वो भारत और ये जो अभ्यास होते हैं ना तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, कौन सा किस देश के बीच में होगा ये अच्छे से याद रखिएगा। इसका आपका सही आंसर है अमेरिका। तो जो आपका अभ्यास तरकश है ये किसके बीच में हुआ है? अमेरिका और भारत के बीच में। डन। अब देखिएगा तो यहाँ से कुछ बातें और ध्यान रख लीजिएगा कि अभ्यास तरकश का ये जो छठा संस्करण है ये चेन्नई में हुआ है, ठीक है। चेन्नई में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी और यूएस की स्पेशल ऑपरेशन फोर्स के द्वारा ये संपन्न किया गया है। तो अगर इतना नहीं पूछा जाए बट ये ध्यान रख लीजिएगा कि कहाँ पर हुआ है, चेन्नई में हुआ है, ठीक है। और ये 16 जनवरी को शुरू हुआ था और 14 फरवरी को समाप्त हुआ है। अभी हाल ही में हुआ है तो पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट देखिएगा, फेलिक्स होफोएट बोगनी यूनेस्को शांति पुरस्कार से किससे सम्मानित किया गया है? तो जब भी आपका शांति पुरस्कार की बात होगी, हमने इससे रिलेटेड रिलेटेड दो प्रश्न पहले भी किए हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2015 में एंजेला मर्केल ने अपने वहां पर जर्मनी में शरणार्थियों को आने की इजाज़त दी थी, जिसकी वजह से इनको ये शांति पुरस्कार दिया गया है। आपका डी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आ, आ, आ। फर्स्ट ऑफ ऑल जिनको ये दिक्कत है कि पीडीएफ नहीं है, please check out our prep and crack official, ये हमारा एक Telegram चैनल है, आप इसको जाके चेकआउट कीजिए। और जब भी मैं पीडीएफ डालती हूँ तो मैं उसको पिन कर देती हूँ ताकि ईजिली आप लोगों को मिल जाए। अब उसके बावजूद भी नहीं दिखाई दे तो मैं कुछ नहीं कर सकती, ठीक है। जिसने पढ़ना होगा वो ऐसे भी पढ़ लेगा। चलो यहाँ पे देखिएगा, इसका जो राइट आंसर है वो है एंजेला मर्केल, ठीक है। नेक्स्ट देखो, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि एंजेला मर्केल को आइवरी कोस्ट की राजधानी यामोस यामोसोक्रो में फेलिक्स होफोएट बोगनी यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 2015 में इन्होंने शरणार्थियों को आने दिया था, जैसे कि इराक, सर्बिया, यहाँ से बहुत सारे शरणार्थी आए थे यहाँ पे, और इन्होंने इनको एंट्री दे दी थी और इसी की वजह से इनको ये शांति पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो अभी जब भी शांति पुरस्कार की बात होगी तो ध्यान रखिएगा किसको दिया गया है, एंजेला मर्केल को दिया गया है। नेक्स्ट, रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब किसने जीता है? जल्दी से बता दीजिएगा, रणजी ट्रॉफी का खिताब किसने जीता है? अभी इन दिनों वाली क्लास काफ़ी होगी क्या करंट के लिए? हम इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें कवर कर रहे हैं, ऑलमोस्ट सब चीज़ें कवर कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोशिश है कि यहीं से आपके बन जाएंगे। रणजी ट्रॉफी ध्यान रखिएगा, खिताब किसने जीता है? सौराष्ट्र ने जीता है। इसके बारे में दो चार बातें आपको और भी याद रखनी है। क्या क्या याद रखना है देखिएगा, सौराष्ट्र ने कोलकाता के ईडन गार्डन्स में अपना दूसरा रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है, यानी कि कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में। पहला जो खिताब है वो 2019-20 में जीता था, ठीक है। और यहाँ पर अभी जो इन्होंने हराया है, किसको हराया है? बंगाल को हराकर ये खिताब जीता है। पूछा जाता है किसको हराकर जीता है, कहाँ पे इसका आयोजन हुआ था, कुछ ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी वजह से अभी जो आपकी क्लासेस हो रही हैं उसमें हम सारी बातों को कवर कर रहे हैं, चाहे कैसा भी प्रश्न पूछ लेगा आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। देखिएगा रणजी ट्रॉफी टूर्नामेंट जो है ना ये आपका 1934 से खेला जा रहा है। पहला मैच जो है ये 1934 को हुआ था मद्रास और मैसूर के बीच में, और मुंबई ने सबसे ज़्यादा बार ये टूर्नामेंट जीता है। अभी हाल ही में किसने जीता है? सौराष्ट्र ने। किसको हराकर? बंगाल को। डन, इतनी बातें याद रखना है। नीति आयोग के नए सीईओ बता दीजिए, नीति आयोग के नए सीईओ बता दीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। जल्दी से बताओ कि कौन है नीति आयोग के नए सीईओ। हालांकि ये प्रश्न हम लोग पहले भी अपनी क्लासेस में कर चुके हैं। बिल्कुल बिल्कुल, और ना ऐसे गाड़ी चलेगी नहीं, आप लोग ना शेयर क्यों नहीं करते हो? शेयर कर दो फटाफट से। यस, यहाँ पे पूछा गया था कि नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं, तो आपका राइट आंसर है बीवीआर सुब्रमण्यम, ठीक है। ये हमारे नीति आयोग के सीईओ हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि उप प्रमुख कौन है, सुमन बेरी, हम लोगों ने पहले इसको डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। और अध्यक्ष की बात करते हैं तो जो मोदी जी हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, वो हमारे अध्यक्ष हैं। डन, इतनी बातें ध्यान रख लीजिएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। और इनके सीईओ कौन है, तो वो भी आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। Dada Saheb Phalke international film festival award में किस फिल्म ने बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है? अभी देखो ये बहुत सारे ना फेस्टिवल हुए हैं जो इम्पॉर्टेंट है, प्रश्न यहाँ से एक दो ज़रूर बनेंगे आपके एग्जाम में, इसी वजह से इनको बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। ब्रह्मास्त्र, द कश्मीर फाइल्स, गंगूबाई काठियावाड़ी या फिर वॉल्फ। आपको बताना है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार ये आपका टेलीविज़न का ये सबसे बड़ा पुरस्कार है, तो आपको बताना है किसने, कौन सी फिल्म ने बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है, तो राइट आंसर है आपका द कश्मीर फाइल्स। ये जो हमारा है, जैसे कि कश्मीर फाइल्स है, गंगूबाई काठियावाड़ी है, कांतारा है, रॉकेटरी है, ये कुछ मूवीज ना ऑस्कर के लिए भी शॉर्टलिस्ट हुई थी, शॉर्टलिस्ट हुई थी, नॉट नॉमिनेटेड, तो ये भी कुछ बातें आप ध्यान रखिएगा। यहाँ से कुछ और बातें बनती हैं, जैसे कि बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया था? कश्मीर फाइल्स को। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको दिया गया था? आर बाल्की। और ये कौन सी है? चुप रिवेंज ऑफ द आर्टिस्ट, ये इस मूवी को इन्होंने डायरेक्ट किया था, ठीक है। अगर हम बेस्ट एक्टर की बात करते हैं तो रणबीर कपूर, यानी इनकी मूवी कौन सी है? ब्रह्मास्त्र के लिए इनको यहाँ पे अवार्ड दिया गया। और अभिनेत्री का आलिया भट्ट को किसके लिए? गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए। डन, ये बातें आपको याद होनी चाहिए क्योंकि यहां से प्रश्न बनता है। बताओ आ, ठीक है, चलो डन। नेक्स्ट देखो, आपको यहाँ पे कुछ और भी देखना है, जैसे कि मोस्ट प्रॉमिसिंग एक्टर का खिताब किसको मिला था? ऋषभ शेट्टी, कंतारा के लिए। ये मूवी भी ऑस्कर के लिए शॉर्टलिस्ट हुई थी। बेस्ट एक्टर की बात करते हैं सपोर्टिंग रोल में, तो मनीष पॉल जुग जुग जियो के लिए दिया गया था। फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान के लिए रेखा को ये अवार्ड दिया गया। और वेब सीरीज कौन सी है जिसको बेस्ट अवार्ड दिया गया था? रुद्र, ठीक है। और अगर हम क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर की बात करते हैं तो वरुण धवन को, किसके लिए? भेड़िया के लिए।
डन, ये कुछ बातें हैं। और हमारा जो फिल्म ऑफ द ईयर कौन सी है, आर आर आर। और ध्यान रखिएगा जो आर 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 है इसका, इसका जो सॉन्ग है नाटू नाटू, उसको एक बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए ऑस्कर अवार्ड भी दिया गया है और उसने गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी जीता था। उसका प्रश्न हम लोग आगे करने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, भारतीय संसद के doctor APJ Abdul Kalam life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? एक्चुअली ये जो अवार्ड है संसद में जो भी हमारे राजनेता हैं जिन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं उनके लिए, जिनका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा, उसके लिए इस अवार्ड की शुरुआत की गई थी, ठीक है, 2010 से। आपको बताना है किसे दिया गया है। ऑप्शंस आपके पास है टी के रंगराजन, सुभाष चंद्रन, ए बी के प्रसाद या डॉक्टर पेगी मोहन। तो इसका जो सही आंसर है वो आपका रहेगा टी के रंगराजन। बताओ बताओ जल्दी से, चलो बताइए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आंसर्स सभी को करना है, जो आंसर करेगा उसके दिमाग में छप जाएगा और यहीं से प्रश्न बनेंगे आपके पेपर में। 12 मार्च के पेपर के अकॉर्डिंग ही हम अपने क्वेश्चंस को लेकर आए हैं, अपनी सीरीज को लेकर आए हैं, इसी वजह से आप थोड़ा सीरियस हो जाओ अगर आप इन क्लासेस को अटेंड कर रहे हो। डन, चलो यहाँ पे ध्यान रखिएगा टी के रंगराजन। अब यहाँ से संसद के कुल 13 सदस्य और 2 संसदीय समितियों को संसद रत्न अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। अब इसके बारे में वही कि इन्होंने जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, इन्होंने सुझाव दिया था कि जो बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया जाए। तो क्या होता है, ये होता है ना कि जब भी हमें कोई अवार्ड मिलता है, अगर हमें लगता है कि हमें यहाँ से प्राइज़ मिलेगा या अवार्ड मिलेगा, तो हम फिर अपना जो काम है वो बहुत अच्छा करते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं क्योंकि उससे हमारा नाम होता है, तो उस अवार्ड को लेने के लिए हर कोई बहुत अच्छे से काम करेगा, तो इसीलिए इस अवार्ड की एक तरीके से इसको शुरू किया गया था। डन, नेक्स्ट देखो 2010 में ये पहला इसका संस्करण शुरू हुआ था। बाफ्टा अवार्ड्स 76 नंबर के जो बाफ्टा अवार्ड्स हैं उसमें कौन सी फिल्म को बेस्ट फिल्म का खिताब मिला है? देखो जैसे ऑस्कर है ना, वो द अकेडमी अवार्ड के नाम से जाने जाते हैं जो अमेरिका के द्वारा दिया जाता है। ऐसे ही जो बाफ्टा अवार्ड्स हैं ये ब्रिटिश के द्वारा, ठीक है, ब्रिटिश में ये अवार्ड दिए जाते हैं, टेलीविजन है, फिल्म है, उनके लिए अवार्ड दिया जाता है। आपको बताना है किसने बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है, बहुत इंपॉर्टेंट। आपका राइट आंसर है the all quiet on the western front, ठीक है, आपका एक नंबर ऑप्शन यहां से बिल्कुल सही हो जाएगा। इस मूवी को 76 नंबर का बाफ्टा अवार्ड दिया गया है बेस्ट फिल्म का। डन। अभी ऐसे नहीं चलेगा, फटाफट से शेयर करो, पहले जितने लोग हैं अपने अपने साथियों को शेयर कर दो क्योंकि ये क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट, जल्दी से शेयर करो पहले। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी, ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो एक नंबर ऑप्शन है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, यहाँ से कुछ और बातें हैं जो आपको याद होनी चाहिए। बाफ्टा अवार्ड में कौन-कौन से यहाँ पे विजेता रहा है, ठीक है। बेस्ट फिल्म का हम लोगों ने देख लिया है, all quiet on the western front, ये इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। और अगर आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म की बात करेंगे, द बंशीज ऑफ इन इनिशरिन, ठीक है, ये एक मूवी है, इसको आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म का अवार्ड मिला है। और बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए नवलनी, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री में कौन सी मूवी को मिला है, तो नवलनी को। डन। अब नेक्स्ट देखो, उत्तर भारत में पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में, किस राज्य में बनाया जाएगा? गुजरात, हरियाणा, ओडिशा या पंजाब? आपको बताना है उत्तर भारत में पहला परमाणु संयंत्र किस राज्य में बनाया जाएगा। आपके पास ये रहे ऑप्शंस, देखें और बताएं। वेरी गुड, नोट्स बना रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड। चलो ठीक है, देखो राइट आंसर होगा हरियाणा। हरियाणा में ये संयंत्र स्थापित किया जाएगा जो उत्तर भारत का पहला, यहाँ पे इसका जो गांव है गोरखपुर, यहाँ पे स्थापित किया जाएगा, जो उत्तर भारत का पहला ऊर्जा संयंत्र होगा। नेक्स्ट देखो, यहाँ पे नेक्स्ट देखिएगा, भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल डीसीजीआई के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आप लोगों के पास ये रहे ऑप्शंस और देखें और बताएं। राजेश राय, बीवीआर सुब्रमण्यम, मेघना पंडित या राजीव रघुवंशी। आपको बताना है नए ड्रग कंट्रोलर। तो भारत में जो भी दवाएं हैं जा रही हैं, इधर सर्कुलेट हो रही हैं, उन सब पे कंट्रोल रखना, कहाँ पे कितनी दवाइयाँ हैं, तो ये इन सब के बारे में ना कंट्रोल या इन सब पे कंट्रोल करने का काम होता है हमारे ड्रग कंट्रोलर का। तो कौन चुने गए हैं? तो ध्यान रखिएगा राजीव रघुवंशी जो हैं ये हमारे भारत के नए ड्रग कंट्रोलर बनाए गए हैं। इनके बारे में कुछ और थोड़ी सी बातें, ये आपके राजीव रघुवंशी हैं जिन्हें नए ड्रग कंट्रोलर बनाया गया है। देश में दवा और चिकित्सा उपकरण की सुरक्षा और गुणवत्ता सुनिश्चित करना है। उसके अलावा जो भी नई दवाएं आ रही हैं उनकी मंजूरी देना, कौन से कहाँ पे दवाएं किस तरीके से जा रही हैं, जो भी सर्कुलेशन है उन पे कंट्रोल करना, इन सारी चीज़ों का यहाँ पे कंट्रोल करने का काम होता है डीसीजीआई का, ठीक है। नेक्स्ट देखो, भारत सरकार 430 करोड़ रुपए की लागत से पहला वेस्ट टू हाइड्रोजन संयंत्र बना रहा है। वेस्ट टू हाइड्रोजन यानी कि जो वेस्टेज होता है ना, जैसे कि सीवेज हो गया है या फिर कचरा, जैसे कि कोई भी गंदगी वगैरह है, प्लास्टिक वेस्ट है या जैसे कि कोई भी सीवेज है या आपका ऑर्गेनिक वेस्ट है, उन सबसे क्या बनाया जाएगा, हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जाएगी। तो आपको बताना है कि भारत सरकार 430 करोड़ रुपए की लागत से पहला वेस्ट टू हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ पे स्थापित करने जा रहा है? कोलकाता, आगरा, सूरत या पुणे? बताइए जल्दी से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कहाँ पे बन रहा है? पुणे में। कहाँ पे बनाया जाएगा? पुणे में बनाया जाएगा।
आपका डी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट देखो, ठीक है, हाइड्रोजन पावर प्लांट यहाँ पे जो वेस्ट टू आपका हाइड्रोजन है वो यहाँ पे प्लांट लगाया जाएगा। भारत सरकार में पुणे ने पुणे में 430 करोड़ रुपए की लागत से पहला वेस्ट टू हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करेगा। इस संयंत्र का निर्माण जो है वो एक निजी कंपनी यानी कि एक प्राइवेट कंपनी, पूछा जा सकता है कि पुणे में जो वेस्ट टू हाइड्रोजन प्लांट विकसित किया जाएगा वो कौन बना रहा है या कौन सी कंपनी बना रही है, तो ध्यान रखिएगा ग्रीन बिलियन लिमिटेड एक कंपनी है जो इस प्रकार का ये जो प्रोजेक्ट है या ये जो संयंत्र है वो लगाएगी, ठीक है। इसके लिए उन्होंने तीस साल के लिए पुणे से कॉन्ट्रैक्ट भी कर लिया है। ओके, नेक्स्ट देखो, जल्दी से बताइएगा दुनिया का सबसे बड़ा दिव्यांग दिव्यांग पार्क आपको बताना है। नमस्ते नमस्ते नमस्ते, ये क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आप इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप जब आज जैसे कि क्या होता है कि ना आज आपने क्लास लगाई, जब आप नेक्स्ट डे क्लास में आते हैं प्लीज़ आप इसे गो थ्रू होके आया कीजिए। पीडीएफ आपको मिल जाती है, जस्ट पीडीएफ में देख लिया करो कि कौन से प्रश्न का क्या आंसर था, क्योंकि बहुत सारी क्लासेस होंगी, सबको एक साथ इतना याद रख पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो इसीलिए जब क्लास में आते हैं विद इन फिफ्टीन मिनट के अंदर आप इसको ना सब सभी को ऐसे गो थ्रू कर लोगे, यानी कि अपनी आँखों से निकाल लीजिए एक बार, तो उससे क्या होगा कि आपको क्वेश्चंस याद रहेंगे एटलीस्ट आपके एग्जाम तक। तो ये चीज़ें थोड़ा सा फॉलो करो, आपके लिए ही बेनिफिट रहेंगे, ठीक है। देखो दुनिया का सबसे बड़ा दिव्यांग पार्क की आधारशिला किस शहर में की गई है, तो राइट आंसर है आपका नागपुर, ठीक है। नागपुर में दुनिया का सबसे बड़ा दिव्यांग पार्क बनाया जा रहा है। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि इसका नाम क्या है, तो ध्यान रखिएगा अनुभूति समावेशी पार्क। इसका नाम क्या रखा गया है, अनुभूति समावेशी पार्क। और फरवरी 2023 को नागपुर महाराष्ट्र में दुनिया के सबसे बड़े जो दिव्यांग पार्क है इसकी आधारशिला कर दी गई है। करी किसने है ये भी प्रश्न पूछा जाता है, तो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री जो है नितिन गडकरी जी, उनके द्वारा इसकी आधारशिला रखी गई है। कोई भी कहीं पे पार्क या किसी भी योजना की शुरुआत की जाती है तो वहां से इस प्रकार के प्रश्न आपके बनते हैं। डन, चलो नेक्स्ट देखो। नहीं मिली मैम आपने कल, मेरे ख्याल से तो मैंने सही डाली है, आप इसको एक बार चेक तो करते, मैं चेक कर लूँगी, मेरे ख्याल से मैंने सही डाली थी, ठीक है। देखो मैंने उसको पिन कर दिया था। ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने आईएसएसएफ विश्व कप में 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन प्रतियोगिता में कौन सा मेडल जीता है? आपके पास ऑप्शन है, यहाँ पे देखिएगा, इसका आंसर कीजिएगा कि क्या होगा। गोल्ड है, सिल्वर है, ब्रॉन्ज है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है जो ऐश्वर्या प्रताप सिंह है, इन्होंने कौन सा मेडल जीता है, तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल। और किसमें है? शूटिंग है, ठीक है। निशानेबाजी में भारत के ऐश्वर्या प्रताप सिंह ने काहिरा में जो हुआ था आईएसएसएफ, इसमें पुरुष की व्यक्तिगत यानी कि पर्सनल 50 मीटर राइफल के अंदर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है। पिछले साल जो चाकबोन विश्व कप हुआ था उसमें भी स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट देखो, UIDAI के द्वारा लॉन्च किए गए एआई चैटबॉट का नाम क्या है? मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट चैटबॉट, यानी कि ऐसा होता है कि जब भी आप कोई इससे कुछ प्रश्न पूछोगे ना तो ये आपको इस, उसका आंसर बता देगा। तो ये किसका, इसका नाम क्या है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा आधार मित्र। UIDAI के द्वारा लॉन्च किया गया जो एआई चैटबॉट है उसका नाम क्या है? जैसे कि मैंने आपको कल बताया था ना, गूगल ने क्या लॉन्च किया है, बार्ड को लॉन्च किया है, माइक्रोसॉफ्ट का क्या है, चैट जीपीटी है, इसके बारे में कल हमने बात करी थी। तो ये सब क्या है, ये आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड पोर्टल है। अगर आप इनसे कुछ पूछोगे ना तो ये आपको वैसा आंसर करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बताना है इसका आंसर, तो ये है आधार मित्र। आधार कार्ड से रिलेटेड अगर आपको कोई भी आ, कुछ भी पूछना है, कोई भी आपके डाउट है, क्वेरी है, तो आप यहाँ पर जाकर इसे पूछ सकते हैं आधार मित्र से, या आपको सही सारे सही से आंसर बता देगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, unique identification authority of India, UIDAI का पूरा नाम क्या है, तो unique identification authority of India. इसने एक लॉन्च किया है आधार मित्र, और ये क्या काम करेगा कि आपसे जो भी प्रश्न है, आपसे प्रश्न आधार कार्ड से रिलेटेड कोई भी प्रश्न आप पूछेंगे तो इसका ये सही आंसर आपको दे देगा। डन। चलो नेक्स्ट देखो, पेपर पैटर्न में ऐसे, अरे आपको ही लगता है कि ना जैसा यहाँ पे प्रश्न है वैसा ही यही प्रश्न आपसे घुमा फिरा के पूछ लेंगे। जैसे कि कल हमने एक प्रश्न किया था अमृत उद्यान ना, तो आपका जो मुगल गार्डन है उसका नाम ही क्या बदल के रखा गया है, अमृत उद्यान, ठीक है। और आपसे प्रश्न में क्या पूछा कि ये कहाँ पे है, तो ये आपके राष्ट्रपति भवन, तो उसी के इर्द गिर्द ही प्रश्न पूछेगा आपसे, समझे। चलो, और हम ये सारे इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चंस कर रहे हैं, आपके इस बार गेम से नहीं पूछे गए, बट चांसेस हैं पूरा कि गेम से प्रश्न बनेंगे, आपके जो पुरस्कार हैं उनसे प्रश्न बनेंगे। और 12 मार्च का जो पेपर था उसमें भी पुरस्कार से रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछे गए थे, ठीक है। देखो आपको बताना है 150 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेलने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बनी है। आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर, सूजी बेट्स या फिर डॉन यार्ड। जल्दी से बता दीजिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पे आपका राइट आंसर है हरमनप्रीत कौर। कौन है? हरमनप्रीत कौर है। आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। ये बातें ये जी हैं हरमनप्रीत कौर, और इन्होंने ये कब जीता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, सेना के नए उप प्रमुख बता दीजिए कि कौन बने हैं। आपके पास ऑप्शन है बी एस राजू, राणा प्रताप कलिता, हर्ष गुप्ता या M V sorry M V Suchindra Kumar. जल्दी से बताइएगा कि सेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं। कल भी हमने ऐसे प्रश्न किए थे, तो ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, पूछे जाएंगे। जल्दी से शेयर कर दो भाई लोग, जल्दी से शेयर कर दो।
चलो, इसका जो सही आंसर है वो है एम वी सुचिंद्र कुमार। ये जगह लेंगे बी एस राजू की, ठीक है। तो यहाँ से आपका राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये है आपके सुचिंद्र कुमार जी, जिन्होंने अब यहाँ पे नए सेना के आपके उप प्रमुख चुने गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अब यहाँ से ये बातें जो मैंने आपको बताई हैं वही लिखा गया है, आप इसको यहाँ पे रीड कर लीजिएगा। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप 2023 किसने जीता है? भारत, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड। जल्दी से बताइए, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी कप 2023 किसने जीता है? हम्म गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। जो भी भाई लोग लेट आ रही हैं, क्लास के समय का विशेष ध्यान रखिए। हमारी क्लास होती है शाम को छः बजे, तो आप छः बजे आ जाया करो। आज आपको वॉइस सही लग रही है क्या? वॉइस का बताना एक बार, वॉइस ठीक है? जल्दी से आपसे पूछा गया है इस प्रश्न का आंसर। <laughs> मस्त है, चलिए इसका राइट आंसर है आपका ऑस्ट्रेलिया। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जो है ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। इसके बारे में कुछ दो चार बातें याद रख लीजिएगा। 26 फरवरी को केपटाउन दक्षिण अफ्रीका में जो आपका खेला गया था, ये जो गेम है इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया जीती है और इसने किसको हराया है? दक्षिण अफ्रीका को हरा दिया है। तो ध्यान रखिएगा, विजेता है ऑस्ट्रेलिया और उपविजेता तो आपका है दक्षिण अफ्रीका, ठीक है। 2024 में जो टूर्नामेंट होगा इसकी मेजबानी करेगा बांग्लादेश और जो 2026 में होगा उसकी मेजबानी करेगा इंग्लैंड, ठीक है। ये बातें अच्छे से ध्यान रखिएगा। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप की बात हो रही है, जीता किसने है? ऑस्ट्रेलिया ने। किसको हरा के? दक्षिण अफ्रीका को हरा के। 2024 में मेजबानी करेगा बांग्लादेश और 2026 में मेजबानी यानी कि होस्ट कौन करेगा? तो 2026 में करेगा इंग्लैंड। डन। चलिए जल्दी से बताइए, नेक्स्ट प्रश्न का आंसर कर दीजिए। ऐसे गाड़ी चलेगी नहीं। और जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं करा वो जल्दी से लाइक कर दो। जितने बच्चे हैं उतने ही बच्चों को शेयर कर दो। आपके इतने भी दोस्त नहीं है क्या जो तैयारी वैयारी कर रहे हैं? हीन भावना मत रखा करो, शेयर कर दो फटाफट से। यस yes, आपसे पूछा गया है कि एफ आई सी सी आई के महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। आपके पास ऑप्शन है सोनिया गोकानी, राजीव रघुवंशी, शैलेश पाठक या आर एस रीन। तो इसका राइट आंसर होगा शैलेश पाठक। आपके ये जो पर्सन है ये कौन है? शैलेश पाठक। इन्हें एफ आई सी सी आई के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये एफ आई सी सी आई है क्या? तो ये है Federation of India Chambers of Commerce and Industries. तो ये हमारे ना व्यवसाय से संबंधित एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है। इसकी स्थापना 1927 में भारतीय व्यवसायी जी डी बिरला और पुरुषोत्तम ठाकुर दास जी के द्वारा की गई थी। सलाह किसने दी थी? महात्मा गांधी जी ने इनको सलाह दी थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। सबसे बड़ा, सबसे पुराना और सबसे बड़ा शीर्ष व्यापार संगठन है एफ आई सी सी आई। और इसके महासचिव कौन है? तो ध्यान रखिएगा शैलेश पाठक। डन। चलो हाँ जी, कोई बात नहीं, चलो नेक्स्ट देखो। यहाँ पे देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है। बौद्धिक संपदा यानी कि इंटेलिजेंसी के मामले में अगर कोई इंटेलिजेंट होगा किसी देश में पर्टिकुलर, तो बहुत सारे वो आविष्कार करेगा, कुछ नई नई चीज़ें बनाएगा, तो उसका हम कॉपीराइट, कॉपीराइट लेंगे, पेटेंट करवाएंगे, तो बहुत सारी चीज़ें हैं ना। तो उसी मामले में आपसे पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है। चालीस है, पचास है, बावन है, बयालीस है। जल्दी से बता दीजिएगा कि इसका सही उत्तर क्या होगा। इसका आपका सही उत्तर है बयालीस। इसका आपका सही उत्तर क्या होगा? बयालीसवें रैंक पे है आपका आईपी इंडेक्स में, ठीक है। इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? बयालीसवीं है। अब यहाँ से ना कुछ बातें ध्यान रखिएगा, पचपन देशों को शामिल किया गया था जिसमें भारत की रैंक कौन सी है? बयालीस। ज्यादा कुछ अच्छी नहीं है, मैंने आपको बता दिया है कि एक्चुअली होता क्या है। तो यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के द्वारा ये जो सूचकांक है वो जारी किया जाता है, तो ये बात भी आप अच्छे से ना याद रख लीजिएगा, ठीक है। आपका यहाँ पे बयालीस जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहला जो रैंक है वो है संयुक्त राज्य अमेरिका का, और उसके बाद में यूके और फ्रांस है। और हम कौन से नंबर पे हैं? हम हैं बयालीसवें नंबर पे। और कितने देशों को शामिल किया गया था? यहाँ पे 55 कंट्रीज को शामिल किया गया था, ठीक है। अब यहाँ से ध्यान रखिएगा, अरे उस दिन मैंने ना आपको हेनले पासपोर्ट में इंडेक्स में हमारी जो रैंक है वो है एटी फिफ्थ, ठीक है। तो जो फर्स्ट रैंक पे है ना, फर्स्ट रैंक का ध्यान रख लीजिएगा, जापान है, फर्स्ट रैंक पे जापान है। फिर आपका आता है सिंगापुर, सिंगापुर है, और इसी के साथ ही दक्षिणी कोरिया भी है, और फिर है आपका जर्मनी। तो मैंने ना जर्मनी बोल दिया था, रियली सॉरी। और अगर आपके पास जापान का वीज़ा है, सॉरी जापान का पासपोर्ट है, तो आप ना लगभग जा सकते हैं एक सौ तिरानवे देशों में विदाउट वीज़ा, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में हमारी जो रैंकिंग है वो है एटी फिफ्थ नंबर पे। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स यानी कि हमारे पास सेना कितनी पावरफुल है, तो उसमें आपकी जो रैंकिंग है वो है नंबर चार, यानी कि आपका सेना के मामले में हम कौन से नंबर पे आते हैं? चौथे नंबर पे आते हैं। कौन सा? ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स। आगे है विमानन सुरक्षा रैंकिंग। विमानन जो हमारे एयरपोर्ट्स हैं उनमें किस प्रकार से फैसिलिटीज़ हैं, हम जो नेविगेशन प्रणाली का इस्तेमाल कर रहे हैं, यात्रियों को किस प्रकार की सुविधा दी जाती है, केबिन वगैरह, ये सारी चीज़ें मिलाकर उसमें हमारी जो रैंकिंग है वो कौन सी है, तो ये आप ध्यान रखिएगा, उसमें रैंकिंग है आपकी 55। पहले ये बहुत ज़्यादा थी, लगभग एक सौ बारह, और अब हमने यहाँ पे थोड़ा सा इसको सही कर लिया है, पचपन, फिफ्टी फाइव नंबर पे हम लोग यहाँ पे आ गए हैं। ओके, चलो एक मिनट, मेरी जो भी पहले क्लासेस हुई है ना, prep n Crack पे जाओगे और Divya Ma'am करके सर्च कर लोगे तो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और मैं टीम को बोल दूंगी कि एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी जाएगी जिसमें हमने High Court के लिए current affairs स्टार्ट किया है ना, तो वो सारी क्लासेस आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। बस ये आज की डेट में हो जाएगा, अगर आपको ढूंढने से मिल जाता है then good, otherwise जो टीम है वो प्लेलिस्ट बना देगी, वहाँ से आपको ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेंशन मत लो, पीडीएफ मिल जाएगी। आ, चलो पढ़ रही हूँ, अगर कोई कुछ पूछोगे तभी तो जवाब दूंगे ना, ठीक है। नेक्स्ट देखो, विश्व खुशहाली इंडेक्स की बात करेंगे, हैप्पीनेस इंडेक्स में 136वें रैंक पे है। अगर विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की बात करते हैं तो 150 देख लो, ठीक है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स की बात करते हैं तो 107 और इनोवेशन इंडेक्स की बात करेंगे 2022 का, क्योंकि इनके भी 2023 की नहीं आई है तो 2022 का ध्यान रखिएगा, ये है 40 नंबर पर, ध्यान रख लीजिएगा। खुशहाली सूचकांक यानी कि हैप्पीनेस इंडेक्स आ गया है कि हम खुशी के मामले में, ठीक है, खुश तो हम रहते ही नहीं हैं, तो हम देख लो कितने पिछड़े हुए हैं इस मामले में, 136वें रैंक पे हैं, ठीक है। और प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 का है, इसमें हम 150वें नंबर पे आते हैं। हंगर इंडेक्स के मामले में हम 107वें नंबर पे हैं और इनोवेशन इंडेक्स में हम 40वें नंबर पे हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं, ध्यान रखिएगा, पूछ लिया जाता है। मार्कोनी पुरस्कार बता दीजिए किसने जीता है? संजय जिंदल, हरि बालकृष्णन, डॉक्टर महेंद्र मिश्रा या वी मधुसूदन नायर? जल्दी से बताइएगा कि क्या होगा। अरे कुछ पुराने स्टूडेंट्स भी हैं क्या? अच्छा, बी एस राजू पुराने हैं, ठीक है, वो चेंज हो गए हैं, अब सुचिंद्र कुमार हैं, वो अब याद रखिएगा। अभी हम जो कर रहे हैं वो करंट है, जस्ट करंट वाला है, ठीक है, ठीक है। चलो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इसका जो राइट आंसर है मार्कोनी प्राइज जो है ये हरि बालकृष्णन को दिया गया है। अच्छे से ध्यान रखिएगा, ये है हरि बालकृष्णन जिनको मार्कोनी प्राइज दिया गया है। अब मार्कोनी जो पुरस्कार है ना, ये सूचना संचार प्रौद्योगिकी में महत्वपूर्ण योगदान के लिए दिया जाता है, जिसका IT sector में काफी इंपॉर्टेंट योगदान होता है, उसको ये मार्कोनी प्राइज दिया जाता है। और बालकृष्णन जी को 2023 का मार्कोनी प्राइज दिया गया है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में किसने पद्मश्री पुरस्कार लेने से मना कर दिया? अब देखो ऐसा प्रश्न था ना, पहला ही प्रश्न था आप लोगों को कि किसने पद्म पुरस्कार लेने से मना कर दिया था, पद्म विभूषण, ये आपका लास्ट आपके पेपर का प्रश्न था। बट यहाँ पे है कि हाल ही में किसने पद्मश्री पुरस्कार 2023 लेने से मना कर दिया, वो आपका 2022।
का पूछा गया था, जिसका आंसर था मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य ने। आपको इस प्रश्न का आंसर करना है कि क्या होगा, क्योंकि ये दोनों ही चर्चा का विषय रहे थे। अरे नहीं नहीं, प्रश्न अलग है, प्रश्न अलग है। ये मैंने 12 मार्च वाला नहीं पूछा है, मैंने पूछा है किसने पद्मश्री पुरस्कार 2023 लेने से मना कर दिया, वो प्रश्न था आपका 2022 का। तो आपका राइट आंसर होगा बंगाली पार्श्व गायिका संध्या मुखर्जी ने ये पुरस्कार लेने से मना कर दिया था। आपका बी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही है। तो ऐसा प्रश्न जस्ट क्या पता मे बी पूछ लिया जाए। हाँ, बी नंबर सही है। जल्दी जल्दी से लिखो, जल्दी जल्दी से कमेंट में लिख दीजिए फटाफट से, कौन सा रहेगा बी नंबर बंगाली पार्श्व गायिका ने। अरे जो फैक्ट है इसमें कंफ्यूजन की क्या बात है। अब इस बार का इन्होंने मना किया है, पिछली बार का इन्होंने मना किया था, तो ये प्रश्न तो पूछा गया था। तो क्या हम एग्जामिनर को ऐसे बोलेंगे क्या कि नहीं नहीं पता नहीं भाई हमें, तुम तो हमें कंफ्यूज कर रहे हो। इसका जो राइट आंसर है वो ध्यान रखिएगा, इसका राइट आंसर है आपका सेकेंड नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा, 2023 की बात हो रही है, 2022 का नहीं पूछ रही हूँ। नेक्स्ट देखो, हाल ही में केंद्र सरकार ने अवैध खनन अंकुश लगाने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? केंद्र सरकार के द्वारा एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है ताकि अवैध माइनिंग नहीं की जाए, खनन नहीं किया जाए। उसके लिए है खनन प्रहरी ऐप, सुरक्षा प्रहरी ऐप, क्रिस्ट ऐप या फिर खनन अंकुश ऐप। जल्दी से बताइएगा कि केंद्र सरकार के द्वारा अवैध खनन को रोकने के लिए एक ऐप जारी किया गया है। अच्छा, मुझे बता दिया करो अगर जब भी स्क्रीनशॉट लेना हो आपको, ठीक है। वैसे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका खनन प्रहरी ऐप, ठीक है। एक नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, केंद्र सरकार के द्वारा इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में किस देश ने भीषण बिजली संकट के बीच में राष्ट्रीय आपदा घोषित करी है? ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका, पाकिस्तान, दक्षिण अफ्रीका या फिर यूक्रेन। बता दीजिए हाल ही में किस देश ने भीषण बिजली संकट के बीच में राष्ट्रीय आपदा घोषित करी है? जल्दी से बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए, इसका जो राइट आंसर है वो है दक्षिण अफ्रीका, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, नॉर्थ श्रीलंका आपका सी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में विवादों में रही वकील विक्टोरिया गोरी ने किस उच्च न्यायालय न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपका हाईकोर्ट का है, मे बी यहाँ से प्रश्न बन जाए। Jammu Kashmir high court, Uttarakhand high court, Madras high court या फिर गुजरात हाईकोर्ट। आपको बताना है लक्ष्मण चंद्र विक्टोरिया गोरी, ठीक है, ये इनका पूरा नाम है। आपको बताना है इन्होंने किस उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। जब इनकी नियुक्ति हो रही थी तो ये बहुत ज्यादा विवादों में घिर गई थी क्योंकि ये भाजपा से रिलेटेड थी तो कहा गया कि उनसे रिलेटेड है तो इसी वजह से इनकी नियुक्ति की गई है, ठीक है। पहले सॉलिसिटर जनरल थी। यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर है आपका मद्रास उच्च न्यायालय। इनके बारे में कुछ बातें थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा। इनका जो पूरा नाम है वो है लक्ष्मण चंद्र विक्टोरिया गौरी, फीमेल ही है, ठीक है, नाम पूरा ये है। इनको यहाँ पे अतिरिक्त न्यायाधीश पद की इन्होंने शपथ ली है। गौरी जो है ये भाजपा महिला मोर्चा की राष्ट्रीय महासचिव रह चुकी हैं, इसी वजह से इनकी नियुक्ति का विरोध हो रहा है कि भाजपा से रिलेटेड है तो इसी वजह से इनकी नियुक्ति की जा रही है ना, क्योंकि हम जानते हैं कि यहाँ पे जो नियुक्तियां की जाती हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, तो इसी वजह से आप यहाँ ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, आरबीआई कितने शहरों में क्यूआर कोड वेडिंग मशीन के लिए पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहा है? ग्यारह, तेरह, बारह, बीस, जल्दी से बताओ। ओके, राइट आंसर मद्रास है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, आपको बताना है आरबीआई कितने शहरों में क्यूआर कोड वेडिंग मशीन के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहा है। यहाँ पे ना बहुत सारी जगहों पे सिक्कों से रिलेटेड बड़ी दिक्कत होती है, तो अब क्या किया जा रहा है कि क्यूआर एक मशीन लगाई जा रही है, लगभग बारह शहरों में स्टार्ट होगा। और अच्छे से ध्यान रखिएगा इसमें क्या किया जा रहा है कि आप यूपीआई के जरिए ना, आप यूपीआई के जरिए सिक्के निकाल सकोगे, यूपीआई के जरिए सिक्के निकाल पाओगे। रिजर्व बैंक के द्वारा पायलट प्रोजेक्ट के रूप में बारह शहरों में क्यूआर कोड बेस्ड वेडिंग मशीनों को लॉन्च करने का ऐलान किया है। इसमें आप यूपीआई के जरिए, यूपीआई के जरिए कोई भी ग्राहक आसानी से सिक्के निकाल पाएगा। डन। कितने शहरों में? कितने शहरों में? बारह शहरों में। कितने में? यस, बारह शहरों में। हाँ जी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह निसार को सितंबर 2023 में भारत से लॉन्च किया जाएगा। इसका संयुक्त रूप से निर्माण कहाँ पे किया गया है? ये काफी इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है जिसका नाम है निसार। तो इसके लिए ना हम लोग क्या कर रहे हैं, हमने एक और जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ हमने संयुक्त रूप से इसको बनाया है और हम ये लॉन्च करेंगे कहाँ से? भारत से ही लॉन्च होगा सितंबर दो हज़ार तेईस में। आपको बताना है कि किसके साथ मिलकर हमने इसको तैयार किया है, तो इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा नासा और इसरो। नासा और इसरो दोनों ने मिलकर ही इसको तैयार किया है और ये हम लॉन्च करेंगे सितंबर 2023 में, ताकि पृथ्वी को अच्छे से ऑब्जर्व किया जा सके कि कहाँ पे क्या कुछ मिल सकता है। हाँ जी बिल्कुल, नासा और ISRO, very good very good very good. ऐसे तो गाड़ी नहीं चलेगी ना, शेयर कर दो अगर आप चाहते हैं कि आपका मैराथन लाया जाए तो जल्दी से शेयर कर दो, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में लूला ला, लूला डा सिल्वा किस देश के तीसरी बार उपराष्ट्र सॉरी राष्ट्रपति चुने गए हैं? आपको बताना है। मैक्सिको, अर्जेंटीना, ब्राजील या फिर चिली। जल्दी से बता दीजिएगा कि किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं, जल्दी से बताओ।
ये सेशंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर आप में से कोई भी High Court LDC के लिए तैयारी कर रहा है या फर्दर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, तो ये आपका नेशनल और इंटरनेशनल या आपके हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो High Court LDC वाले हैं उनके लिए स्पेशली, तो आप इस क्लास को बिल्कुल भी स्किप नहीं करो। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा कि इनको ब्राजील के राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, ये है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत अधिकतम संख्या कितनी है? 25 है, 29 है, 34 है या फिर 33 है? जल्दी से बताइए। हाई सॉरी आपका सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या कितनी है? जल्दी से बता दीजिए कि संविधान के अकॉर्डिंग कितने न्यायाधीश होने चाहिए मैक्सिमम, 25, 29, 34 या फिर 33। यस, आप शेयर तो करो ना, आपको अगर मैराथन चाहिए इतने बच्चों के लिए थोड़े ना, आप बच्चों को बढ़ाइए, कम से कम 200 प्लस कीजिए तो मैराथन लेने में भी मजा आएगा, आपको आंसर्स करने में भी बहुत मजा आएगा। यस, यहाँ पे देखिएगा कि कितना है, तो यहाँ पे है 33 प्लस 1, 33 आपके अन्य न्यायाधीश होंगे और एक आपका क्या होंगे, सीजीआई होंगे, यानी कि चीफ जस्टिस होंगे। तो टोटल कितना हो गया है, टोटल है आपका 34। यहाँ पे ऐसा नहीं पूछा है कि मुख्य न्यायाधीश को छोड़ के। अब देखो यहाँ पे ना ऐसे प्रश्न आ सकता है कि उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश को छोड़कर न्यायाधीशों की स्वीकृत अधिकतम संख्या कितनी है, तब क्या होगा, तब 33 होगा। अब यहाँ पे पूरा ओवरऑल पूछा है तो कितना होगा, 34। डन, समझ गए? चलो बढ़िया है, शेयर भी कर दो। नेक्स्ट देखिएगा, जनवरी 2000 आपके 24 जनवरी 2023 को जारी अमेरिकी रिसर्च फर्म की एक कंपनी, इसने एक रिपोर्ट जारी करी थी, हिंडनबर्ग रिपोर्ट। बहुत ज्यादा ये प्रश्न पूछा गया था ना आपके पेपर में कि अडानी के जो शेयर्स गिरे हैं वो कौन सी रिपोर्ट की वजह से गिरे हैं, तो आपने क्या आंसर किया था, हिंडनबर्ग रिपोर्ट। काफी इंपॉर्टेंट, और आपको बताना है कि इसकी रिपोर्ट की वजह से गौतम अडानी को दुनिया के टॉप 10 अरबपति की लिस्ट से बाहर कर दिया। अब उनका स्थान कहाँ पे रखा गया है, 11, 12, 13 या 10? जल्दी से बताइए कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद अडानी के का जो रैंकिंग है वो कहाँ पे आ गई। आपको ध्यान रखना है 11वें नंबर पे, 11वें नंबर पे आ गए हैं। और 12वें नंबर पे कौन है, मुकेश अंबानी। 12वें नंबर पे कौन है, मुकेश अंबानी। और 11वें नंबर पे कौन आ गए हैं, 11वें नंबर पर ध्यान रखिएगा गौतम अडानी। डन। चलो नेक्स्ट देखो, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021-22 में 130 मिलियन डॉलर के कुल कमाई के साथ सबसे अधिक भुगतान वाले, भुगतान पाने वाले एथलीट कौन है? नोवाक जोकोविच, लियोनेल मेसी, क्रिस्टियानो रोनाल्डो या फिर रोजर फेडरर। आपको बताना है कि सालाना 2021-22 के अनुसार 130 मिलियन डॉलर की कुल कमाई पाने वाले शीर्ष एथलीट कौन से हैं?
नहीं, आंसर सही नहीं आ रहा है, जल्दी से शेयर, शेयर, अ, सही से आंसर करो। इसका राइट आंसर है लियोनल मेसी, ठीक है, लियोनल मेसी अर्जेंटीना के, जिन्होंने फीफा वर्ल्ड कप जीता था। चलो नेक्स्ट देखो, हाल ही में चार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है, आपको बताना है इनसे संबंधित कथन सही कौन सा नहीं है। राजस्थान High Court के न्यायाधीश संदीप मेहता को गुवाहाटी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया, ठीक है, High Court से रिलेटेड प्रश्न है तो मे बी चांसेस हैं। न्यायमूर्ति एन कोटेश्वर को जम्मू कश्मीर और लद्दाख का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। न्यायमूर्ति सोनिया गिरधर गोकानी को गुजरात High Court के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं, ये पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है। न्यायमूर्ति जसवंत सिंह को राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं। तो हम जानते हैं, अगर आपने नहीं भी पढ़ा होगा तब भी आप लोग ये तो जानते हैं कि High Court के मुख्य न्यायाधीश ये नहीं है, तो ये आपका गलत हो गया। आपका सही आंसर ये आपके सारे करेक्ट हैं। आपसे क्या पूछा है, गलत पूछा है, तो आपका गलत आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपके राजस्थान High Court के न्यायाधीश कौन है। बताओ बताओ जल्दी से, जल्दी से बताइए कि राजस्थान High Court के मुख्य न्यायाधीश कौन है, जल्दी से बता दो। नहीं, पहले थे अब नहीं है। मनिंदर मोहन श्रीवास्तव, ठीक है, कौन से हैं, श्रीवास्तव जी हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। अभी ये आपके High Court के मुख्य न्यायाधीश हैं। हम्म ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। पंकज मित्तल नहीं है, उनको बनाया गया था जनवरी में, बट अभी वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं, तो अभी कौन है, श्रीवास्तव जी हैं। और ये आपका स्टेटमेंट गलत था। बाकी सारे स्टेटमेंट ध्यान रखिएगा कि गुजरात High Court के मुख्य न्यायाधीश महिला, पहली महिला जिन्हें High Court, गुजरात High Court के मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है, सोनिया गिरधर गोकानी, अच्छे से याद रखिएगा। और आपके ये भी सही है कि एन कोटेश्वर को जम्मू कश्मीर और लद्दाख का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है और संदीप मेहता को गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, हाल ही में जारी विश्व, विश्व खुशहाली इंडेक्स 2023 के अनुसार सबसे खुशहाल देश कौन सा है? डेनमार्क, फ्रांस, फिनलैंड या स्विट्जरलैंड? जल्दी से बताओ कि कौन सा है। कोई बात नहीं, क्लासेस कंटिन्यू रखो, हो जाएगी सही।
भाई लोग जल्दी से शेयर कर दो। बिल्कुल बिल्कुल, कौन सा है? फिनलैंड है। उसके बाद कौन सा है? डेनमार्क। तो ध्यान रखिएगा सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। हाल ही में देश से बाहर सीमा पार यूपीआई भुगतान सेवा किसने शुरू की है? भीम ऐप ने, पेटीएम ऐप ने, फोन पे ने या फिर गूगल पे ने? आपको बताना है कि देश से बाहर यूपीआई भुगतान सेवा शुरू करने वाला कौन सा ऐप है? भीम ऐप ने शुरू की है, पेटीएम, फोन पे या गूगल। अब जल्दी से मुझे ये ये बता दो कि एक ऐसी कौन सी कंट्री है जिसके साथ अभी हमने ना आ, करार किया था जिसमें हम यूपीआई और उनका क्या है पे नाउ, इन दोनों के बीच में यहाँ पे एग्रीमेंट हुआ है और जिससे क्या होगा कि अगर किसी को भी पैसे वगैरह ट्रांसफ़र करने हैं तो बहुत ईजिली वो ट्रांसफ़र कर सकता है। तो बताना है वो कौन से देश के साथ एग्रीमेंट हुआ है। इसका जो राइट आंसर है वो है फ़ोन पे। फ़ोन पे ने किया है, इसके ज़रिए आप देश से बाहर भी यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, आपको बताना है कौन से देश के साथ हुआ है। हम्म बिल्कुल, हमारा तो क्या है, हमारा है यूपीआई और सिंगापुर का क्या है पे नाउ। सिंगापुर का क्या है पे नाउ। तो ध्यान रखिएगा ये किसका है, ये है आपका सिंगापुर का, ठीक है, और ये आपका है इंडिया का। तो इनके बीच में करार हुआ है, यानी कि समझौता हुआ है। अब यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, किसके बीच में हुआ है, भारत और सिंगापुर के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा, भारत ऊर्जा सप्ताह 2023 का आयोजन कब किया गया था? हमने इसके बारे में बहुत सारी बात करी थी, कल भी हमने देखा था कि रिलायंस के द्वारा एक हाइड्रोजन से चलित एक ट्रक को लॉन्च किया गया है, वो भी किसमें किया गया था, एनर्जी वीक में। और एनर्जी वीक में ही आपके जो मोदी जी हैं इन्होंने ई ट्वेंटी फ्यूल की भी घोषणा करी थी। तो आपको ये बताना है कहाँ से घोषणा करी गई थी, बेंगलुरु में इसका आयोजन किया गया था और इसका जो उद्घाटन है वो किसने किया था, मोदी जी ने किया था, ठीक है। तो ये बताना है कि जो एनर्जी वीक है वो कब से कब तक चला था। Yes, very good, right answer है 6 से 8 फरवरी 2023, ठीक है। नेक्स्ट देखो, तो ये ध्यान रखिएगा इंडिया एनर्जी वीक 2023 कब हुआ था, बेंगलुरु में। किसने उद्घाटन किया, मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में भारतीय क्रिकेटर मोंटी देसाई को किस देश के क्रिकेट एसोसिएशन ने मुख्य कोच नियुक्त किया है? ये फ्लक्चुएट मत हुआ करो। हम कई कई बच्चे क्या करते हैं कि ना एक क्लास के साथ दो दो क्लास लगाएंगे, इसमें भी उसमें भी, तो जो ऐसे दो पाँव में अपने दो नावों में पाँव को सवार करके चलेगा वो डूब जाएगा। तो इसी वजह से अगर आप कहीं पे जा रहे हैं तो पर्टिकुलर वहीं पे अपना पूरा टाइम दो, ताकि अगर आप एक घंटा लगा रहे हो तो उसका पूरा बेनिफिट आपको मिले। आपको बताना है कि भारतीय क्रिकेटर जो मोंटी देसाई हैं उनको कौन से देश के क्रिकेट एसोसिएशन ने मुख्य चीफ नियुक्त किया है? तो राइट आंसर है आपका नेपाल, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा, नेपाल होगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट देखो, जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो लाइक कर दो फटाफट से।
जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो फटाफट से लाइक कर दो, जल्दी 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 फटाफट से। Yes, Nepal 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 Nepal. Prajwala challenge किस मंत्रालय ने शुरू किया है? जल्दी से बताइए। ग्रामीण विकास मंत्रालय, पेट्रोलियम एवं गैस मंत्रालय, सामाजिक अधिकारिक मंत्रालय या फिर संचार मंत्रालय। प्रज्वला चैलेंज जल्दी से बताओ। Yes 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 yes, right answer है इसका पेट्रोलियम और गैस मंत्रालय। ठीक है, कौन सा है? पेट्रोलियम और गैस मंत्रालय। इसी ने ही प्रज्वला चैलेंज ये शुरू किया है। ठीक है, ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखो, तेल विपणन करने वाली किस सरकारी कंपनी ने जम्मू में भारतीय सेना के लिए low smoke superior kerosene oil, एक ऐसा केरोसिन ऑयल जो क्या काम करेगा, उससे धुआं कम निकलेगा, यानी कि लो स्मोक सुपीरियर यानी बहुत अच्छा, और जिससे, क्योंकि ना कोई भी फ्यूल आपका तभी अच्छा है जब वहां से धुआं कम निकल रहा है और एनर्जी यानी कि हीट आपको ज्यादा मिलती है। ठीक है, तो ऐसा लॉन्च करने की घोषणा करी है बीपीसीएल, ओएनजीसी, एचपीसीएल या फिर IOCL. Very good very good very good very good. हाँ जी, राइट आंसर क्या होगा? BPCL, Bharat petroleum corporation limited. इसी के द्वारा ही ये घोषणा करी गई कि जम्मू कश्मीर में जो सेना के जवान हैं उसके लिए हम low smoke superior kerosene oil launch करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखो, यूरोपीय आयोग की पहली महिला। अब यहां से ना कुछ बातें हैं जो आप अच्छे से ध्यान रख लीजिएगा। ये ना एक आपकी तरीके से एक संजीवनी बूटी है। ठीक है, आपको यहाँ पे बताना है कि यूरोपीय आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? Ursula von der Leyen. WTO की पहली महिला महानिदेशक पूछा जाए तो नगेजी ओंकोजी इबेला। यूएनओ के महासचिव तो ध्यान रखिएगा एंटोनियो गुटाटेस, और वायुसेना की पहली महिला इंजीनियर तो हीना जायसवाल। ये ना कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हम डिस्कस कर रहे हैं, जहां से आपसे डायरेक्टली प्रश्न पूछ लिया जाएगा, जहां से डायरेक्टली प्रश्न पूछ लिया जाएगा जल्दी से। ठीक है, नेक्स्ट देखो, बेंजामिन नेतन्याहू ने छठी बार किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली? ओमान, इजराइल, जॉर्डन या यमन? जल्दी से बताइए, बेंजामिन नेतन्याहू ने छठी बार कौन से देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? बहुत इंपॉर्टेंट, इजराइल। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाए। जल्दी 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 लिखो, क्या होगा? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्या होगा?
पूरा ऐसे पक्के से नहीं याद करने हैं, या इट मीन्स कि आपको ऐसा नहीं कि रट्टा ही मार लो, जस्ट थोड़ा सा हिंट के फॉर्म में आप इसको याद कर लो कि हाँ ये है, ठीक है। हिंट की फॉर्म में याद करना है, ऐसा नहीं कि पूरा ही रटने लग जाओ, रटने लगोगे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अपने माइंड में छोटी सी कोई ट्रिक बिठा लीजिएगा कि हाँ इसको ऐसे ऐसे करके याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ पे ये है आपके बेंजामिन नेतन्याहू, ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी पेले का निधन हो गया था, इनका संबंध बता दीजिए कौन से देश के साथ है? वेनेजुएला, चिली, ब्राजील, अर्जेंटीना। जल्दी से बताइएगा कि फुटबॉल खिलाड़ी पेले का निधन हो गया था, इनका संबंध किस देश से है? चलिए हाँ, इसको ये थोड़ा सा सही कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, इसका जो आपका राइट आंसर है वो है ब्राजील। आपको बताना था कि जो पेले का निधन हुआ है ये कौन से हैं, फुटबॉल खिलाड़ी हैं और इनका संबंध किससे है, ब्राजील से है। डन। चलो आ, मैं एक बार चेक कर लेती हूँ, मैं एक बार चेक कर लेती हूँ, एक बार चेक कर लूंगी, ठीक है। प्रेम आपको ही बोल रही हूँ कि यार गौरी अम्मा नेशनल अवार्ड 2022 किसे प्रदान किया गया है? डॉक्टर एलिडा गेवेसे, कमला हैरिस, ऋषि सुनक या फिर सत्य नडेला। आपको बताना है के आर अम्मा गौरी अम्मा नेशनल अवार्ड जो है ये किसे प्रदान किया गया है? तुम मुझे नहीं आता, बिल्कुल आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, बिल्कुल बिल्कुल। इसका जो सही आंसर है वो है आपका डॉक्टर एलिडा ग्वेसे, ठीक है। इनको ही क्या दिया गया है, के आर गौरी अम्मा नेशनल अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा ये है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, देश में पहली बार किस राज्य के द्वारा द नीलगिरी तहर परियोजना शुरू की गई है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटका या फिर केरल। जल्दी से बताइएगा द नीलगिरी तहर परियोजना किसके द्वारा, कौन से राज्य के द्वारा शुरू की गई है? काफी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बता दो कि क्या होगा, जल्दी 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 से आंसर कर दीजिएगा कि क्या होगा। बिल्कुल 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 तमिलनाडु के द्वारा इसको शुरू किया गया है। नागपुर विश्वविद्यालय महाराष्ट्र में आयोजित 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की थीम बता दीजिए। थीम अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है, कोई भी सम्मेलन हो रहा है या जो आपके गेम्स होते हैं, थीम क्या है, आपका जो मस्कोट क्या है, उसके अलावा आपका कोई भी थीम सॉन्ग है वो क्या है। जैसे कि कल हमने डिस्कस किया था ना कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आपका थीम सॉन्ग क्या है, तो इसी तरीके से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा, क्या पूछा गया है कि नागपुर विश्वविद्यालय महाराष्ट्र में आयोजित जो एक भारतीय विज्ञान कांग्रेस था, इसका जो सम्मेलन किया गया था उसकी थीम आपको बतानी है। तो इसकी थीम है महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। आपका सी नंबर ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, महिला सशक्तिकरण के साथ साथ हमें सतत विकास यहाँ पर चाहिए। नेक्स्ट देखो, अठारहवीं स्काउट और गाइड जम्बूरी का उद्घाटन। ये देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये राजस्थान से संबंधित है, ठीक है, इसी वजह से इंपॉर्टेंट है। रोहट पाली, ठीक है, पाली में इसका आयोजन किया गया था, रोहट पाली में इसका आयोजन किया गया था, इसी वजह से इंपॉर्टेंट है। कौन सी है? स्काउट गाइड जम्बूरी कौन सी है? अठारहवीं है, तो इसी वजह से आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। हाँ हाँ, एक मिनट एक मिनट आपके बोलो, ठीक है, जस्ट ए मिनट, उसको हम करेक्ट करवा देंगे, करेक्ट करवा देंगे, ओके। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा स्मार्ट कार्यक्रम का उद्देश्य बता दीजिए। क्या टाइम हुआ है? चलिए अभी टाइम पड़ा है हमारे पास। स्मार्ट कार्यक्रम का उद्देश्य बता दीजिएगा, खेती में नई तकनीकों का प्रयोग करना, डिजिटल बोर्ड के द्वारा शिक्षा प्रदान करना, डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देना या आयुर्वेद में वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देना। आपको बताना है कि जो स्मार्ट कार्यक्रम चलाया गया उसका उद्देश्य बता दीजिए। तो उसका उद्देश्य है कि आयुर्वेद के अंदर वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देना। आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, डी नंबर आपका बिल्कुल सही है, वेरी गुड। नेक्स्ट देखो, जागा मिशन जिसे दूसरी बार UN habitat world habitat award मिला है, इस मिशन का संबंध किस राज्य से है? तमिलनाडु, बिहार, राजस्थान या फिर ओडिशा। काफी इंपॉर्टेंट है, आपको बताना है इस मिशन का संबंध किस राज्य से है। जल्दी से बताइए कि क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, किसका है, किससे संबंधित है? तो ये है आपके ओडिशा से, ठीक है, ओडिशा का ये मिशन है जागा मिशन, जिसे दूसरी बार ये अवार्ड मिला है। किसके लिए? UN habitat world habitat award मिला है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास FSSAI के द्वारा उत्तर प्रदेश का कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसे फाइव स्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ ईट राइट स्टेशन से सम्मानित किया गया है? जल्दी से बताओ। Mathura railway station, Varanasi cantt railway station, Aligarh railway sorry railway station या फिर आगरा फोर्ट रेलवे स्टेशन। बिल्कुल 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 सही आंसर्स आ रहे हैं। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जो वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन है ये इसका बी नंबर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में अमेरिका में संसद के निचले सदन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? जल्दी से बताइए। जैसे हमारे यहाँ पे दो हाउस है ना, उच्च मतलब ऊपरी सदन और निचला सदन। तो हमारे यहाँ पे निचला सदन कौन सा है? लोकसभा, जिसे हम जनता का सदन भी कहते हैं, क्योंकि वहाँ पर कौन से लोग होते हैं? वहाँ पे जनता के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, यानी कि वो लोग जिसको जनता ने चुना है। क्योंकि लोकसभा के चुनाव में हम लोग भाग लेते हैं, हम उन लोगों को चुनते हैं, तो वो कैसा है? जनता का सदन होता है। तो ऐसे ही आपको बताना है कि जो निचला सदन है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, इसके अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है केविन मैकार्थी को, ठीक है। केविन मैकार्थी जो है इसे अमेरिका में संसद के निचले सदन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। ओके, बिल्कुल। चलिए, हाँ जी, और ऊपरी सदन को क्या बोलते हैं? सीनेट कहते हैं। नेक्स्ट देखो, यहाँ पे ये है केविन मैकार्थी। नेक्स्ट देखो, हाल ही में मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के कौन से संस्करण का आगाज हुआ? पंद्रहवां, सोलहवां, सत्रहवां या फिर अठारहवां? आपको बताना है हाल ही में मध्य प्रदेश के इंदौर में। अब ऐसा प्रश्न भी आ सकता है कि जो प्रवासी भारतीय सम्मेलन हुआ है वो कहाँ पर हुआ है, तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश के इंदौर में, ठीक है। और कौन सा था, तो ये भी याद रखिएगा सत्रहवां था। कौन सा था? सत्रहवां था। आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। हाल ही में चर्चा में रहा जैन समुदाय का पवित्र स्थल सम्मेद शिखर, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो मुद्दा चला था तो बहुत ज्यादा चर्चा का विषय रहा था, बहुत ज़्यादा, क्योंकि सरकार ने यहाँ पे एक विधेयक को मंजूरी दे दी थी कि अब इसको क्या बनाया जाएगा, अब इसको टूरिस्ट प्लेस बना दिया जाएगा। और आप लोग जानते हैं जब भी किसी पर्टिकुलर किसी भी स्थान को टूरिस्ट प्लेस बनाया जाता है, क्योंकि ये उनके आस्था का केंद्र है जैन समुदाय का, अगर किसी पर्स, आ, किसी पर्टिकुलर जगह को ना पर्यटन स्थल बनाया जाता है तो लोग वहाँ पर बहुत ज़्यादा आएंगे, फिर वो घूमने के पर्पज़ से वो कुछ भी करेंगे, ड्रिंकिंग भी करेंगे, स्मोकिंग करेंगे, कुछ भी खाएंगे पिएंगे। तो इस वजह से उनको ये था कि हमारी जो आस्था है ये हमारे आस्था का केंद्र है, आप इसको टूरिस्ट प्लेस नहीं बनाएं, ठीक है। इसी वजह से बाद में इसको वापस भी ले लिया गया। और ये कहाँ पे स्थित है, तो ये है झारखंड में। बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा है ऐसा पूछा जा सकता है, जो ये सम्मेद शिखर है जो झारखंड में स्थित है वो कौन से समुदाय से स्थित है, वो ऐसा प्रश्न आ सकता है। तो ध्यान रखिएगा ये जैन समुदाय से स्थित है। कौन से समुदाय से? जैन समुदाय से स्थित है, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा पहला डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आदित्य बिरला, मुकेश अंबानी, रतन टाटा या फिर अदार पूनावाला। जल्दी से बताइएगा कि महाराष्ट्र सरकार के द्वारा पहला पतंगराव कदम पुरस्कार जो है 2023 इसे किसे सम्मानित किया गया है? इसे किसे सम्मानित किया गया है? आपको यहाँ पे इसका आंसर बताना है कि क्या होगा, ठीक है। तो इसका आंसर है आधार पूनावाला। आपका डी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नीली अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में किसके द्वारा समुद्रयान मिशन को शुरू किया गया? हम लोग जानते हैं ना, जैसे नीली क्रांति किससे संबंधित थी, या एक आपका ना ब्लू बायोटेक्नोलॉजी भी आता है, ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं तो ध्यान रखिएगा ये आपके समुद्र से संबंधित है या फिर जो मत्स्य पालन होगा उससे संबंधित। ठीक है, तो आपको बताना है कि हमने एक समुद्रयान मिशन शुरू किया था, इसको शुरू करने वाले कौन है? खनन मंत्रालय, नीति आयोग, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय या विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय? जल्दी से बताइएगा, जल्दी से जल्दी से इस प्रश्न का आंसर कीजिएगा। इसका राइट आंसर है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। ठीक है, आपका सी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जितेंद्र सिंह जी ने ये आगाज किया था, यस। आपका जो राइट आंसर है वो रहेगा C number option. Just a minute, हाँ ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में herbal life herbal life nutrition India के द्वारा किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? सूर्य कुमार यादव, महेंद्र सिंह धोनी, कुलदीप यादव या फिर स्मृति मंधाना। आपको बताना है कि हर्बल लाइफ जस्ट एक प्रोडक्ट्स हैं जो आपको पतला होने के लिए ये आ, आप इनको यूज़ कर सकते हैं, जस्ट एक एज ए न्यूट्रिशन। आपको बताना है कि इसके द्वारा किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, तो आपका जो राइट आंसर है वो है स्मृति मंधाना। ठीक है, आपका डी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बताओ बताओ जल्दी से। हाँ, और जो भी बच्चे इतना लेट आ रहे हैं सो प्लीज़ आप लोग बहुत अच्छे से ध्यान रखिए, हमारी क्लास होती है छः बजे। अगर आप करंट अफेयर करना चाह रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप High Court LDC के लिए प्रॉपर एक वे में करना चाहें तो आप छः बजे हमसे जुड़ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखो, हाल ही में उत्तराखंड के किस शहर को आपदा संभावित क्षेत्र घोषित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट, हमारे जो हिल स्टेशंस होते हैं वो बहुत सेंसिटिव एरिया होते हैं, अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन किया जाएगा, बहुत बड़े बड़े पुल, बहुत सारे कुछ परियोजनाएं चलाई जाएंगी, तो वहाँ पे उनका हाल भी कैसा होगा? जोशीमठ के जैसा। ठीक है, जोशीमठ वो एरिया है, अभी हाल ही में आपने इन दोनों सुना होगा कि वहाँ पे जोशीमठ सिंकिंग की प्रॉब्लम्स आपको सुनाई दी होंगी कि घरों में दरारें आ रही हैं, जो पर्वत है वो खिसक रहे हैं, तो ये सब चीज़ें वही होता है ना कि कुछ समय तक जब ये पूरा मामला था तो इसी इसी के बारे में आजकल अब इसके बारे में कोई बात भी नहीं कर रहा है। ठीक है, तो किसका ये संबंधित था? तो ये है जोशीमठ। ठीक है, नेक्स्ट देखो, आपको बताना है IIC ICICI Prudential life insurance के द्वारा 360 डिग्री वित्तीय सुरक्षा अभियान के लिए किस क्रिकेटर को साइन किया गया? विराट कोहली, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव या ऋषभ पंत? आपको इसका आंसर करना है किसके लिए 360 डिग्री, किसके लिए 360 डिग्री सुरक्षा अभियान के लिए चुना गया है? इसका सही आंसर है आपका सूर्य कुमार यादव। क्या होगा?
यस बिल्कुल, क्या होगा? यस हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगी हमारे Telegram channel prep n crack officials पे, आप वहां पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे ये है सूर्य कुमार यादव। हाल ही में स्कूली स्तर पर सामाजिक और भावनात्मक शिक्षा प्रदान करने के लिए किस राज्य के द्वारा सहर्ष योजना शुरू की गई है? यह आपके अभी के ही कुछ क्वेश्चन है, अभी की ही योजनाएं हैं जो स्टार्ट की गई हैं और चांसेस हैं कि आपके एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनेंगे। असम, त्रिपुरा, सिक्किम या फिर ओडिशा, जल्दी से बता दीजिए कि क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल, किसने शुरू की है? तो ये शुरू की है त्रिपुरा ने शुरू की है। कौन सी योजना है? तो ये है आपके सहर्ष, और ये स्कूली क्षेत्र पे, ठीक है, ये आपके स्कूल से रिलेटेड है कि स्कूल में सामाजिक और भावनात्मक शिक्षा प्रदान करने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है सहर्ष, ठीक है। नेक्स्ट देखो, किस मंत्रालय के द्वारा 10 से 16 जनवरी तक स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 का आयोजन किया जा रहा है? जल्दी से बताइए कि क्या होगा। वित्त मंत्रालय, वाणिज्य उद्योग मंत्रालय, संचार और IT मंत्रालय या रक्षा मंत्रालय, जल्दी से बताओ। आ, बिना, अरे आप लोग चेक तो करो, मैं आपकी बिना बोले कर दूंगी, अगर आप नहीं भी बोलोगे ना मैं तब भी शेयर करूंगी, ठीक है। अगर नहीं शेयर करनी होती तो मैं आपको कभी नहीं बोलती कि आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी। डे वन से ही जब भी हम क्लास ले रहे हैं तो मैं आपको यही बोलती हूँ कि आपको पीडीएफ मिलेगी, आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर दो। अगर मुझे नहीं करनी होती तो मैं आपको कभी नहीं बोलती, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है जल्दी से बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया गया था। कौन सा? स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चांसेस हैं कि ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का एक पुरस्कार मिला था किसको? अब देखो दो तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। अभी ना आप लोगों के जीके की क्लास है गुर्जर सर की, ठीक है। जस्ट इस क्वेश्चन को हम लोग कंप्लीट करते हैं। आप लोग सर की क्लास में जाइएगा जहां पे आपका एक मैराथन चलने वाला है जो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये जो नाटू नाटू सॉन्ग है ये किससे संबंधित है? तो ये फिल्म आरआर से संबंधित है। बहुत इंपॉर्टेंट मूवी पूछ ली जाए तो आरआरआर कौन सा सॉन्ग है? नाटू नाटू है। अगर उसके अंदर दो एक्टर जो है उनका पूछ लिया जाए तो जूनियर एनटीआर और रामचरण, ये भी आप अच्छे से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और क्या मिला है? गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है। और कल परसों की डेट में इसको क्या मिला है? तो इसको मिला है आपका ऑस्कर अवार्ड। एक आपका प्रश्न यहाँ से था, जल्दी से मैं आपको बता देती हूँ, वो थोड़ा सा हमसे हो गया था मिस्टेक। चलो चलो चलो, कौन सा प्रश्न था वो?
गलती से गलत हो गया था, जल्दी से देख लेते हैं ये वाला प्रज्वला जो चैलेंज है ना, ये ध्यान रखिएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा है, ठीक है। किसके द्वारा है? ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा है। प्लीज आप लोग इसको करेक्ट कर लीजिए। आपका ये वाला जो प्रश्न है प्रज्वला चैलेंज जो है ये ग्रामीण विकास मंत्रालय ने इसको शुरू किया है। डन, चलो डन। आ, आपकी मर्जी, आप कैसे भी आओ, मुझे पढ़ाने से मतलब है। बिल्कुल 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 ठीक है। चलो तो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much for watching this video till end तक। और हम लोग ना कल का सेशन आपका रहेगा शाम को छः बजे। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका करंट अफेयर बहुत अच्छे से कवर हो जाए तो मिलेंगे शाम को छः बजे, ठीक है। अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा, सेशन को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा जो आपके High Court LDC या अनदर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मिलते हैं कल के सेशन में। अभी सर का सेशन हो रहा है, मैराथन हो रहा है, तो आप लोग उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। Take care, bye bye. कोई भी डाउट एंड क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में पुटअप कर दीजिएगा, और साथ ही में क्लास कैसी लगी इसके बारे में भी आपको अपने कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। मिलते हैं हम लोग कल के सेशन में। Take care.